क्या आपके साथ कभी ऐसा हुआ है कि आप किसी चीज़ के लिए आउट ऑफ the way चले गए हो, लेकिन फिर भी वो चीज़ आपको हासिल नहीं हुई है? ये वीडियो में मेरे साथ कुछ ऐसा ही हुआ है, लेकिन कुछ इंटरेस्टिंग फुटेज आपके लिए शॉट किया है मैंने। सो, दोस्तों, आज एक्सप्लोर करेंगे karla Caves को, जो Lonavala मार्केट से 10 किलोमीटर की दूरी पर है। Welcome to Azhar Yusuf channel and let's go for it. सबसे पहले अगर पार्किंग की बात करें दोस्तों, तो पार्किंग बहुत बड़ी थी वैसे तो, लेकिन इतनी भीड़ जमा थी वहाँ पे कि पार्किंग फुल थी। और अभी मैं जिस तरफ अपना कैमरा ले जा रहा हूँ, ऊपर की तरफ देखना, मैं अभी जूम करके आपको दिखाऊंगा। वाइट कलर में आपको कुछ लोग दिखेंगे वहाँ पे खड़े हुए। हमको वहाँ तक पहुँचना है, वहाँ तक हमको जाना है, तो डेफिनेटली बहुत ऊपर तक जाना है। सफ़र बहुत एक्साइटिंग रहने वाला है। लेकिन दोस्तों, क्योंकि हमको पार्किंग नहीं मिली, पार्किंग पूरी तरह से फुल थी, तो हमने यहाँ बाहर हमारी गाड़ी पार्किंग में रखा था। लेकिन इसके पहले आपको एक इन्फॉर्मेशन दे दूं कि आपको जो फुटेज मैंने शॉट किया था वो पार्किंग से शॉट किया था, लेकिन वहाँ तक पहुँचने के लिए जो पूरा पहाड़ का रास्ता है वो 25% आपको बाइक से या कार से तय करना पड़ता है। और आप ऑलरेडी इतने ऊपर आते हो कि मैं आपको वहाँ से व्यू दिखाता हूँ कि हमने ये जो सफ़र तय किया यहाँ तक, हमने बाइक से सफ़र तय किया। और अब मैं दिखाता हूँ आपको कि हम ऑलरेडी कितने ऊपर है। देख सकते हो दोस्तों वो व्यू, हम ऑलरेडी काफ़ी ऊपर है। और ये जो रास्ता था ना दोस्तों, ये बहुत ही स्टीप और चैलेंजिंग था, लेकिन उससे ज़्यादा चैलेंजिंग था, ओह अमेजिंग व्यू, यहाँ का व्यू कितना खूबसूरत था। हाँ दोस्तों, तो उससे ज़्यादा चैलेंजिंग था ये सीढ़ियाँ, जो बहुत ही स्टिफ थी और बहुत ही डिफ़िकल्ट थी चढ़ने के लिए, बहुत ही स्टीप थी। ऑल थ्रू आउट ये चढ़े कुछ थर्टी मिनट्स था। और यहाँ पे ऐसी बहुत सारी मार्केट मिलेगी आपको, जहाँ से आप बहुत सारे एज अ मेमोरी अगर आप कुछ ख़रीदना चाहो तो ख़रीद सकते हो। Lonavala के आसपास जगह है तो चिक्की तो आपको डेफिनेटली मिलेगी, लेकिन ये व्यू फिर से देख लो। जगह जगह पे आप जब रुकोगे तो आपकी जो थकान है ना, ये व्यू के वजह से चली जाएगी। एक चीज़ मुझे बहुत ज़्यादा सरप्राइजिंग लगी कि यहाँ पे इतनी ज़्यादा भीड़, मैं बिल्कुल एक्सपेक्ट नहीं कर रहा था इतनी ज़्यादा भीड़ यहाँ पे होगी, लेकिन थी। ये था karla Caves का एंट्रेंस, जहाँ पे कुछ इन्फॉर्मेशन karla Caves की दी गई थी। वैसे तो काफ़ी इन्फॉर्मेशन थी, लेकिन दो लाइन पढ़ना बहुत ज़रूरी था। पहली लाइन ये बताता है कि ये जो केव्स है वो 2000 साल पुरानी है। इससे मेरा एक्साइटमेंट लेवल और ज़्यादा बढ़ गया। और आखिरी अगर आप लाइन पढ़ो तो वहाँ पे लिखा है the rock mansion is described as one of the most excellent in India. मेरा एक्साइटमेंट लेवल डेफिनेटली बढ़ना था दोस्तों, और मैं डेस्परेट था कि आपको वो फुटेज दिखाऊं कि karla Caves में क्या-क्या चीज़ें आपको मिलेगी। Lonavala में दो दिन में ऑलरेडी बहुत ज़्यादा घूम चुका था और थक चुका था, और मुझे ये karla Caves जो था वो उल्टा आना था, मुंबई की तरफ नहीं जाना था, उल्टा पुणे की तरफ जाना था। लेकिन फिर भी मैंने सोचा कि अगर मैं Lonavala गया हूँ तो मैं ये केव्स डेफिनेटली कवर करना चाहूँगा आप लोगों के लिए, और इसीलिए मैं आउट ऑफ the way गया। मैंने सोचा कि थोड़ा थकान को साइड में रखते हैं और इस केव को एक्सप्लोर करते हैं। देखो मेरे साथ क्या हुआ।
बाहर से देखने में तो ये डेफिनेटली बहुत ज़्यादा खूबसूरत लग रहा था और बहुत ज़्यादा एक्साइटिंग लग रहा था, लेकिन हम यहाँ आए तो हमने सोचा कि जब इतना चढ़े हैं तो सबसे पहले व्यू चेक करते हैं। और ये दोस्तों देखो कितना प्यारा व्यू है। हमें अप्रॉक्सीमेटली थर्टी मिनट्स लगा यहाँ तक आने में। आप देखो कितनी सारी भीड़ है, देख रहे हो, और ज़्यादातर लोगों ने दोस्तों मास्क भी नहीं पहना है। आप देख रहे हो ना कि कितना एक्साइटिंग लग रहा है बाहर से karla Caves. हम अंदर जाएंगे तो पता चलेगा कि और कितना अच्छा ये दिखता है, लेकिन उससे पहले एक बार आपको और व्यू दिखाता हूँ दोस्तों। और फुटेज मैंने शूट किया है, मैं आपको आगे दिखाऊंगा, लेकिन ये देखिए कितना ज़्यादा खूबसूरत लग रहा है। और हम कितने ज़्यादा ऊपर आए, थर्टी थर्टी फाइव मिनट्स लगता है ऊपर चढ़ने में। और अभी बताता हूँ, देखो वो जो आप नीचे देख रहे हो ना, जो लोग हैं, वहाँ से पूरा चढ़ते हुए हम ऊपर आए। देख लो कितना चढ़ना पड़ा है। मेरी एक्साइटमेंट बढ़ती ही जा रही थी कि मेरे साथ कुछ ऐसा हुआ जो मेरा दिल टूट गया। karla Caves बंद था, वहाँ पे एंट्री अलाउड नहीं थी। और दोस्तों ऐसा नहीं था कि मैं वहाँ से पूछ के नहीं आया था, क्योंकि मैंने Lonavala में भी बहुत सारे लोगों से पूछा, आधे लोग बोल रहे थे चालू है, आधे लोग बोल रहे थे बंद है। और यहाँ पे पहुँचने के बाद जब मैंने इतनी सारी भीड़ देखी तो मुझे लगा चालू होगा, पर वो बंद था और मैं अंदर जा नहीं पाया और मैं अंदर का फुटेज आपको नहीं बता पा रहा हूँ। लेकिन दोस्तों इस बार तो मैंने मिस किया, बट I promise you मैं यहाँ पे वापस आऊँगा, मैं वापस अंदर ले जाऊँगा आपको और वो सारी फुटेज मैं आपको बताऊँगा अंदर से जो इस बार मैंने मिस की। बाय the way आपको ये इन्फॉर्मेशन दे दूं कि जो सारी भीड़ जमा थी वो इस मंदिर के लिए जमा थी, जो शुरू था, जो चालू था, आई एकवीरा मंदिर था और वहाँ पे बहुत फेमस मंदिर है। भीड़ देखकर ही आप समझ सकते हो कि मतलब कितना ज़्यादा मानते होंगे इस मंदिर को। तो इसकी थी वो सारी भीड़। और यहाँ पे मुझे एक पंडित जी मिले जिन्होंने मुझे कुछ इन्फॉर्मेशन बताई, वो भी मैं आपके साथ शेयर कर लेता हूँ। पंडित जी ने मुझे बताया कि karla Caves का कोई ठिकाना नहीं है, शायद दो महीने लग जाए, चार महीने लग जाए या छः महीने लग जाए, कोई भरोसा नहीं है कि कब खुलेगा। तो दोस्तों अंदर का व्यू तो मैंने आपको डेफिनेटली नहीं दिखाया, लेकिन बाहर से जो मैं अभी फुटेज शूट किया है वो आप देख सकते हो दोस्तों, कितना ज़्यादा खूबसूरत है। कहीं ना कहीं इसमें ही मैंने अपना थोड़ा सा दिल लगा लिया कि चलो खैर कोई नहीं, अंदर जाने नहीं मिला तो क्या हुआ, कुछ ऐसा फुटेज और कुछ ऐसा व्यू देखने मिला जो बहुत एक्साइटिंग था, बहुत अच्छा था, बहुत प्यारा था। और वहाँ पे ठंडी हवा चल रही थी तो और अच्छा लग रहा था। हमने वहाँ पे काफ़ी टाइम स्पेंड किया दोस्तों, दो घंटा वहाँ पे फिर भी टाइम स्पेंड किया क्योंकि थक गए थे।
तो दो घंटा टाइम स्पेंड किया। karla Caves के बारे में जाते जाते मैं कुछ इन्फॉर्मेशन आपको देना चाहता हूँ दोस्तों। दोस्तों, अंदर एक केव है, केव नंबर एट, जिसे चैत्य केव भी कहा जाता है, ग्रेट चैत्य केव। वहाँ पे कुछ स्कल्पचर्स है जो 2000 साल से भी ज़्यादा पुराने हैं, ऐसा माना जाता है। कुछ स्कल्पचर्स जो है वो है मेल के, फीमेल, लायन, एलिफेंट, कुछ ऐसे इंटरेस्टिंग स्कल्पचर्स अभी भी मौजूद है जो 2000 साल से भी ज़्यादा पुराने हैं। दोस्तों, अभी तो मैं कवर नहीं कर पा रहा हूँ, बट I promise you मैं फिर से आऊँगा इस केव में, मैं फिर से यहाँ पे आऊँगा, बहुत जल्दी आऊँगा और अंदर जाएंगे और मैं आपको ये सारे स्कल्पचर्स बताऊँगा और अंदर से बताऊँगा कि कितना ज़्यादा अच्छा है और कितना ज़्यादा एक्साइटिंग है। जो इन्फॉर्मेशन मुझे मिला है ना दोस्तों, उस हिसाब से लगता है कि ये केव अंदर से बहुत ज़्यादा अच्छा होने वाला है। और इसीलिए कहीं ना कहीं मेरा दिल टूट गया था, क्योंकि मैंने जितना विकीपीडिया पे और यहाँ वहाँ इसके बारे में पढ़ा था, मुझे लगा था कि ये बहुत ज़्यादा एक्साइटिंग होगा। कुछ और इन्फॉर्मेशन अगर आपको इस केव के बारे में चाहिए तो मैंने इसे ये भी शूट किया है, यहाँ पे आपको और इन्फॉर्मेशन मिल जाएगा, आप पॉज करके पढ़ सकते हो, आपको और डिटेल में इन्फॉर्मेशन मिल जाएगा दोस्तों। और अब फाइनली वक्त आ गया था कि मैं वापस जाऊँ, मैं थक गया था। और यहाँ पे जाते जाते मैं बताना चाहता हूँ कि ये एक चीज़ है जो वहाँ पे बहुत ज़्यादा मिल रही थी, मैंने कवर कर ली। यहाँ पे आप ये खा सकते हो, ये बहुत ज़्यादा बिक रही थी वहाँ पे। हो जाता है कभी-कभी लाइफ में कि कुछ एक्सपीरियंसेस इतने ज़्यादा अच्छे या इतने ज़्यादा मीठे नहीं होते हैं। मुझे खुद डेफिनेटली बहुत ज़्यादा पेन हो रहा था, इनफैक्ट इसकी शूटिंग करते हुए भी बहुत ज़्यादा पेन हो रहा था, क्योंकि जितना मैंने पढ़ा था karla Caves के बारे में, मुझे अंदर जाना था। दोस्तों मैं बहुत थक गया था। इस व्लॉग को तो मैं पूरे स्वीटनेस के साथ शुरू नहीं कर पाया, लेकिन I think sweetness के साथ ख़त्म ज़रूर कर सकता हूँ। शुगर केन जूस पिया मैंने वहाँ पे, अगर आप जाओ तो ये चीज़ को ज़रूर ट्राई करना। मिलता हूँ आपसे अगले इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। Till then good bye and thank you so much for your time. अगर वीडियो पसंद आया तो लाइक ज़रूर करके जाना। Good bye.